हेलो एवरीवन, एक बार आज आपके लिए एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ और ये है THE SHEHNAI OF BISMILLAH KHAN, जो कि सेकंड पार्ट है The Sound Of Music का, BEEHIVE बुक से चैप्टर नंबर 2 है। और आप इन सब लोगों को जानते होंगे, जैसा कि आपके सामने कुछ पिक्चर्स गिवन है, they are the well known musicians of India. और आज इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे वो बिस्मिल्लाह खान की लाइफ के बारे में है, उनकी अचीवमेंट्स के बारे में है, उन्होंने क्या कुछ अपनी लाइफ में किया और कैसे उन्होंने प्रूव किया कि वो इतनी सारी ऑप्शंस होने के बावजूद इंडिया में ही रहना उन्होंने पसंद किया। और साथ में आपके साथ जो इम्पोर्टेंट बात शेयर करूंगा वो ये है कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा, वहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियोस के लिंक भी मिलेंगे और जैसा भी आपका ओपिनियन होगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर भी बता सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टोरी। तो कहानी ऐसे शुरू होती है कि जो एम्परर औरंगजेब हैं उन्होंने म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट जो पहले होता था पुंगी, उसको रॉयल रेजिडेंस में बिल्कुल बैन कर दिया था कि रॉयल यानी राजा की जो रेजिडेंस है वहाँ पर इसको बिल्कुल भी नहीं बजाया जाएगा। उसका रीज़न क्या था कि इसका जो श्रिल अनप्लीजेंट साउंड है, अनप्लीजेंट क्या होता है जो कि आपको सुनने में अच्छा नहीं लगेगा और बहुत तीखी आवाज़। So pungi became the generic name for reeded noise makers. तो सबसे पहले हमें समझना होगा जेनरिक का मतलब होता है एक नेम जो कि एक ग्रुप को दिया जाता है, और रीडेड होता है जो होलो यानी खाली सा एक पाइप होता है। नॉइज़ मेकर्स एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करके जो नॉइज़ करते हैं उन सभी के लिए पुंगी एक जेनरिक नेम दे दिया गया था कि अगर पुंगी बजाने वाले लोग हैं तो समझो इनको दूर रखें, इसलिए औरंगजेब ने इसको बैन कर दिया था। Few had thought that it would it would one day be revived, और कुछ लोगों को लगा एक दिन ये फिर से रिवाइव होगा, इसको इम्प्रूव किया जाएगा। A barber of a family of professional musicians who had access to the royal palace decided to improve the tonal quality of the pungi. तो बार्बर कौन होते हैं? जो सलून पे काम करते हैं, बाल कट करते हैं, जैसे नाई उसको बोलते हैं। और ये प्रोफेशनल म्यूजिशियंस की फैमिली में से थे जिनको रॉयल का कोर्ट में जाने की, रॉयल पैलेस में जाने की परमिशन थी, और इन्होंने इसकी जो टोनल क्वालिटी को इम्प्रूव करने का डिसाइड किया। ही चोज ए पाइप, उन्होंने एक पाइप को चूज़ किया with a natural hollow stem, जिसका जो स्टेम है वो बिल्कुल खाली था बीच में से, यानी एक ऐसा पाइप जिसमें से आप आर पार देख सकते हैं। That was longer and broader, थोड़ा सा बड़ा भी है, लंबा भी है, ब्रॉड चौड़ा भी है, then the pungi. And made 7 holes on the body of the pipe. और उन्होंने कितने होल्स किए? 7 holes on the body of the pipe, उस पाइप की बॉडी पे कर दिए। When he played on it, और जब उन्होंने इसे प्ले किया, closing and opening some of these holes, ये बिल्कुल वैसे ही था जैसे आप कई बार फ्लूट प्ले करते हैं, बांसुरी बजाते हैं, आप जब भी किसी होल को प्रेस करोगे और इधर से आप अपनी जो हवा उसमें डालते हैं माउथ से, तो उससे क्या होता है, साउंड की क्वालिटी है वो चेंज हो जाती है। और ऐसे ही बताया गया, when he played on it in closing and opening some of these holes, soft and melodious sounds were produced. अब उन्होंने क्या किया, इसी इंस्ट्रूमेंट को वो जो बार्बर थे उन्होंने प्ले किया और बिफोर द रॉयल्टी। रॉयल्टी का मतलब होता है जो एम्परर या उसकी फैमिली के सामने, एंड एवरी वन वॉज इम्प्रेस्ड, और हर कोई बहुत इम्प्रेस था। The instrument so different from pungi had to be given a new name, और पुंगी से बिल्कुल डिफरेंट था तो इसलिए इसको नया नाम भी दिया जाना जरूरी था। So as the story goes, since it was first played in the Shah chamber, क्योंकि स्टोरी में बताया गया कि इसको सबसे पहले शाह के चैम्बर में प्ले किया गया था या वहाँ पे इसको परफॉर्म किया गया था, तो it was played by a nai, यानी एक बार्बर ने इसको प्ले किया था शाह के चैम्बर में एक नाई के द्वारा, इसलिए इस इंस्ट्रूमेंट को क्या नाम दिया गया, शहनाई। अब इसको एक नया नाम मिल गया शहनाई का, और आप पिक्चर में देख सकते हैं जो डिफरेंस यहाँ दिखाया गया है, मे बी ये डिफरेंस आपको क्लियर होगा पुंगी और शहनाई के बीच में कि कैसे दोनों के अंदर डिफरेंस है। और the sound of the shehnai began to be considered auspicious, और ऐसा माना जाता था कि इस, इसका जो साउंड है वो ऑस्पिशियस है, प्योर है, पवित्र है, and for this reason it is still played in temples and is an indispensable component of any North Indian wedding. और यही वन ऑफ द रीज़न है कि ये आज की डेट में भी टेम्पल्स में प्ले की जाती है और एक इंडिस्पेंसेबल क्या होता है जिसको आप अवॉइड नहीं कर सकते, और एक पार्ट है, हिस्सा है किसी भी नॉर्थ नॉर्थ इंडियन वेडिंग का। और इन द पास्ट अगर हम देखें, जो shehnai was part of the naubat और traditional ensemble of nine instruments found at royal courts. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आपके लिए जाननी ज़रूरी है कि अब ये दोनों वर्ड, जैसे कि यहाँ पर नौबत वर्ड यूज़ किया गया या ट्रेडिशनल, एक्चुअल में इसको हम बोलेंगे ऑनसोम्बल। ऑनसोम्बल क्या होता है, ग्रुप ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है। और उस टाइम ये भी बात आपको पता होनी चाहिए कि जो, अ, नाइन, नाइन ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स थे जो उस रॉयल कोर्ट में थे उस ग्रुप के अंदर। तो till recently it was used only in temples and weddings, और इससे पहले इसको सिर्फ टेम्पल्स या वेडिंग्स में यूज़ किया जाता था। And the credit for bringing this instrument on to the classical stage goes to Ustad Bismillah Khan. और अगर हम ये कहें कि, अ, क्लासिकल स्टेज पर शहनाई को लाने का क्रेडिट किसको जाता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ बिस्मिल्लाह खान को जाता है, क्योंकि आपको पहले बताया गया कि ये सिर्फ टेम्पल्स और वेडिंग्स में प्ले की जाती थी। और इसके अलावा as a five year old Bismillah Khan played gilli danda near a pond in the ancient estate of Dumraon in Bihar. अब जैसे ये उनकी बर्थ प्लेस है डुमराव बिहार में, जहाँ पर वो पोंड के किनारे, तालाब के किनारे गिल्ली डंडा खेला करते थे। He would regularly go to the nearby Balaji temple to sing the Bhojpuri Chaita.
अब वो फिर वहीं पर आसपास के जो टेंपल में जाया करते थे बिहार जी, इनफैक्ट ये कहीं बिहार जी टेंपल में, और बालाजी नहीं है, ये बिहार जी टेंपल है। तो और वहाँ पर वो गाते थे भोजपुरी चैता, और at the end of it he would earn a big laddu weighing 1.25 KG, a prize given by the local Maharaja. और वहाँ के लोकल महाराजा इतने खुश हो जाते थे, इनकी परफॉर्मेंस के बाद इनको एक बड़ा सा लड्डू देते थे इनाम के तौर पे। So this happened 80 years ago and the little boy has traveled far to earn the highest civilian award in India. ये तो 80 साल पहले हुआ ऐसा, लेकिन ये जो छोटा बच्चा है ये आसपास के दुनिया के दूर दराज के डिफरेंट हिस्सों में भी गए हैं और इन्होंने इंडिया के सबसे बड़े जो सिविल, सिविलियन अवार्ड हैं वो भी गेन किए हैं, जैसे कि भारत रत्ना बोल सकते हैं उसमें। So born on 21st March 1916, Bismillah belongs to a well-known family of musicians from Bihar. Bismillah Khan का जन्म बिहार की एक म्यूजिशियन फैमिली से हुआ है और इनका जन्म कब हुआ था? 26 मार्च 1916 में। हिज ग्रैंडफादर, सबसे पहले तो इनकी फैमिली के बारे में जान लेते हैं। इनके जो ग्रैंडफादर हैं, अ, Rasool Bakhsh Khan was the Shehnai Nawaz of the Bhojpur king's court. वो शहनाई नवाज थे भोजपुर किंग की कोर्ट में। और उनके फादर पैगंबर बख्श और जो दूसरे पैटर्नल एंसेस्टर्स हैं, पैटर्नल क्या होते हैं, जो फादर की साइड के एंसेस्टर्स हैं, they were also great shehnai players. सब के सब वो भी बड़े अच्छे शहनाई प्लेयर्स थे। The young boy took to music early in life. इन्होंने अपनी लाइफ में, अर्ली लाइफ में म्यूजिक को अपना लिया था। So at the age of 3 when his mother took him to his maternal uncle's house in Banaras, जब इनकी मदर 3 साल की एज में इसको मतलब बिस्मिल्लाह खान जी को लेकर जाती थी बनारस में अपने इनके मामा के घर, तो जो आज की डेट में वाराणसी है, तो Bismillah was fascinated watching his uncle's practice, uh, the shehnai. तो वो जब भी उनको देखते थे, आ, शहनाई की प्रैक्टिस करते हुए, तो वो इनको बहुत अट्रैक्टिव सा लगता था, बड़ा अट्रैक्शन होता था। And soon Bismillah started accompanying his uncle. इसके बाद सून इन्होंने अपने अंकल को अकम्पनी करना स्टार्ट किया, जिनका नाम है Ali Bakhsh, to the Vishnu temple of Banaras where Bakhsh was employed to play the shehnai. जहाँ पर, अ, जो अली बख्श हैं वो शहनाई बजाया करते थे और वो टेंपल था विष्णु टेंपल, कहाँ पर? बनारस में। अ, अब बच्चों ये स्टोरी तो आपको एक्सप्लेन कर ही रहा हूँ, लेकिन साथ में आप ये माइन्यूट डिटेल्स भी नोट करते चले जाएँ, क्योंकि यहीं से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी बनते हैं। और अगर आप वैसे भी वीडियो देखना चाहते हैं तो ऑलरेडी मेरे पास डाटा अवेलेबल है, आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा डाटा मिल जाएगा। So Ali Bakhsh would play the shehnai and Bismillah would sit captivated for hours on end. अब ऑन एंड का मतलब होता है काफ़ी लंबे टाइम तक बिना रुके देखते रहते थे कि वाकई क्या अच्छी शहनाई बजाते हैं। तो देखिए जब आपके मन में ये चीज़ें आ जाती हैं, आपको कुछ करना है तो आप कर ही लेते हैं।
इसीलिए क्या हुआ बिस्मिल्लाह खान के साथ? Slowly he started getting lessons in playing the instrument and would sit practicing throughout the day. अब उन्होंने पूरा का पूरा दिन प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया। हार्डवर्क आपको करना ही पड़ेगा। So for years to come the temples of Balaji and Mangla Maiya and the banks of the Ganga became the young apprentice favourite haunts. अब यहाँ पर जो टेम्पल्स हैं बालाजी और मंगला मैया के और साथ में गंगा के किनारे, वो इस यंग अप्रेंटिस, अप्रेंटिस का मतलब क्या होता है, जो अभी सीख रहे होते हैं, तो इनका फेवरेट हॉन्ट, हॉन्ट क्या होता है, जो प्लेसेस आप अक्सर विजिट करते हैं, अक्सर ही वहीं पर जाया करते थे और किस पर्पज़ के लिए जाते थे, जहाँ पर ये अकेले में, सॉलिट्यूड क्या होता है, अकेले में प्रैक्टिस किया करते थे म्यूज़िक की। सबसे बड़ी बात, the flowing waters of the Ganga inspired him to improvise and invent ragas that were earlier considered to be beyond the range of the shehnai. जो गंगा का बहता हुआ पानी है उसकी वजह से इनको इंस्पिरेशन मिला और इन्होंने कुछ नई रागास को इन्वेंट किया, इम्प्रोवाइज कर दिया, उनको नया रूप दिया जो कि पहले शहनाई की रेंज से बाहर माने जाते थे। और इसीलिए क्या हुआ, at the age of 14 Bismillah accompanied his uncle to the Allahabad music conference. फिर उन्होंने अपने अंकल को उनके साथ चले जाते हैं 14 की एज में इलाहाबाद म्यूजिक कॉन्फ्रेंस में। At the end of his recital, in fact इसे बोलेंगे हम रिसाइटल, यानी इनकी टर्न रिसाइट करने के बाद जब इनकी टर्न ओवर होती थी तो उस्ताद फैयाज खान जब इनको सुन रहे होते थे, ही patted the young boy's back and said, और उन्होंने क्या बोला, work hard and you shall make it, तुम हार्ड वर्क करो और तुम एक दिन ऐसा कर लोगे। So with the opening of All India Radio in Lucknow in 1938 came Bismillah Khan's big break. तो इसके बाद हम देख सकते हैं इनकी लाइफ में कभी पीछे मुड़ना था ही नहीं। और जैसी ऑल इंडिया रेडियो की ओपनिंग होती है लखनऊ में 1938 में, तो वो बिस्मिल्लाह खान की लाइफ का एक बहुत बड़ा ब्रेक था। और ब्रेक का मतलब यहाँ पर होता है कि उनको लाइफ की एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली। And he soon became an often heard shehnai player on radio. और इसके बाद वो बन जाते हैं अक्सर सुने जाने वाले शहनाई प्लेयर रेडियो पर। When India gained independence on 15 August 1947, Bismillah Khan became the first Indian to greet the nation with his shehnai. Bismillah Khan पहले ऐसे इंडियन बन गए जो नेशन को ग्रीट करते हैं। ग्रीट होता है फर्स्ट टाइम सामने आना, मिलना पूरे देश को, और अपनी शहनाई के साथ ही poured his heart on to, और उन्होंने कौन सा राग गाया, राग काफ़ी, from the Red Fort to an audience which included Mahatma Gandhi. एक उस ऑडियंस के लिए जिनमें महात्मा गांधी जी भी थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू भी थे, and who later gave his famous tryst with destiny speech. और आपको याद ही होगा कि उन्होंने ट्राइस्ट विद डेस्टिनी स्पीच दी थी इस पूरे इंसिडेंट के बाद जब इंडिया और पा, पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ था।
BISMILLAH KHAN has given many memorable performances both in India and abroad. इन्होंने इंडिया में और अब्रॉड, बाहर भी, विदेशों में भी बहुत सारी परफॉर्मेंसेस दी हैं। His first trip abroad was in Afghanistan, जहाँ पर राजा Zahir Shah was so taken in by the maestro. और माइस्ट्रो वर्ड यहाँ पर यूज़ हुआ है एक एमिनेंट म्यूजिशियन के लिए, और यहाँ पर हम किसी और की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं बिस्मिल्लाह खान की। तो जाहिर शाह इतनी ज़्यादा इंप्रेस हो गए इनसे that he gifted him priceless Persian carpets. उन्होंने पर्शियन कारपेट्स इनको गिफ्ट किया एंड अदर सोवेनियर्स। सोवेनियर्स क्या होते हैं, कुछ और भी ऐसी, अ, चीज़ें गिफ्ट की इन्होंने, निशानियाँ दी कि हाँ आपने विजिट किया तो हम आपको एक निशानी के तौर पे ही देना चाहते हैं। The king of Afghanistan was not the only one to be fascinated with Bismillah's music. Uh, film director Vijay Bhatt was so impressed after hearing Bismillah play at festival that he named his film. उन्होंने अपनी जो फिल्म डायरेक्टर हैं, अ, जिनका नाम है विजय भट्ट, उन्होंने अपनी एक, अ, इनको एक जगह प्ले करते देखा था फेस्टिवल में, और इसके बाद अपनी फिल्म का नाम रख दिया था गूंज उठी शहनाई। The film was hit and one of BISMILLAH Khan's compositions दिल का खिलौना है टूट गया turned out to be a nationwide chartbuster. एक इतना बड़ा जो ब्रेकर होता है ना कि बस उसके बाद तो इनका कभी बैक पे जाना था ही नहीं। और despite this huge success in the, uh, celluloid world, अब यहाँ पर सेलुलॉइड वर्ल्ड यूज़ किया गया है फिल्म इंडस्ट्री के लिए, चाहे उनकी ह्यूज सक्सेस थी फिल्म इंडस्ट्री में, BISMILLAH Khan's ventures in film music were limited to two. Vijay Bhatt की गूंज उठी शहनाई और दूसरा था विक्रम श्रीनिवास कन्नड़ा वेंचर सनादी अपन्ना। बस इसके अलावा इन्होंने इस तरफ कभी रुख ही नहीं किया। So I just can't come to terms with the artificiality and glamour of the film world, he says with emphasis. कहते देखो मुझे फिल्म की दुनिया आर्टिफिशियल सी लगती है, वहाँ रियलिटी मुझे कम नज़र आती है और मैं यहाँ की चमक धमक से दूर रहना चाहता हूँ। ये उन्होंने इस बात पे फोकस करा। So awards and recognitions came thick and fast. बहुत ज़्यादा अवार्ड्स मिले और बहुत जल्दी जल्दी मिले। BISMILLAH KHAN became the first Indian to be invited to perform at the prestigious Lincoln Center Hall. और वो भी कहाँ पर इनको वो चांस मिला यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेस्टिजियस लिंकन सेंटर हॉल में परफॉर्म करने का। He also took part in the world exposition in Montreal, in the Cannes Art Festival and even in Osaka Trade Fair. ये कुछ एक प्लेसेस हैं जहाँ पर इनको वो चांस मिला आगे बढ़ने का। So well known did he become internationally that an auditorium in Tehran was named after him. Tehran में एक ऑडिटोरियम का नाम उनके ऊपर रखा गया, ताहर मौसीकी उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, ये उसको नाम दिया गया था। So national awards like the Padma Shri, the Padma Bhushan and the Padma Vibhushan were conferred on him. Conferred होते हैं उनको दिए गए। And in 2001 Ustad BISMILLAH KHAN was awarded India's highest civilian award. और वो कौन सा अवार्ड था?
The Bharat Ratna with the coveted award. अब कविटेड अवार्ड कौन सी होती हैं जो उनको चाहिए भी थी या उनको लगता था उनको मिलनी चाहिए और उनकी चेस्ट पे वो आ भी गए। And his eyes glinting with rare happiness he said, और उनकी आइज में एक अलग सी चमक भी नज़र आती है। uh, फिर भी all I would like to say is teach your children music. This is Hindustan richest tradition. Even the West is now coming to learn our music. अब उन्होंने ये बात बहुत बड़े एक्सपीरियंस के बाद बोली है कि देखो आप अपने बच्चों को म्यूज़िक सिखाइए क्योंकि ये हिंदुस्तान की एक रिचेस्ट ट्रेडिशन है और इवन वेस्ट भी जो है अब सीख रहा है म्यूज़िक को और वो भी इंडियन म्यूज़िक को। So in spite of having travelled all over the world, Khan Sahab is as he is fondly called. अब उनको खान साहब भी कहा जाता है शॉर्ट में, ये वर्ड आप याद रखिए। So is exceedingly fond of Banaras and Dumraon. उनको बनारस भी बहुत अच्छा लगता है, डुमराव भी अच्छा लगता है। And they remain for him the most wonderful towns of the world. उनके लिए सबसे वंडरफुल टाउन्स हैं वर्ल्ड के। A student of his once, एक बार उनके एक स्टूडेंट ने बोला, और वो क्या चाहते थे कि वो उसके जो स्टूडेंट है कि आप एक स्कूल को हेड करो, शहनाई स्कूल को, वो भी कहाँ पर, यूएसए में। और स्टूडेंट ने क्या प्रॉमिस किया, that he would recreate the atmosphere of Banaras by replicating the temples there. कहते देखो मैं यहाँ पर एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट कर दूंगा जो आपको बनारस जैसे ही लगेगा, एक टेम्पल भी, टेम्पल्स भी बना दिए जाएंगे, ऑलमोस्ट वैसे ही सब कुछ आपको लगेगा जैसे आप बनारस में हैं। और रेप्लिकेटिंग एक्चुअल में एक कॉपी होती है, जैसे बिल्कुल उसी की डुप्लीकेट कॉपी, कहते हैं ऐसा एटमॉस्फेयर आपके लिए तैयार कर दिया जाएगा। But Khan Sahab asked him if would be able to transport river Ganga as well, क्या वो रिवर गंगा को यहाँ ट्रांसपोर्ट कर पाएंगे? Later he is remember to have said that is why whenever I am in foreign country, इसलिए वो अक्सर वो कहते हैं कि जब भी मैं किसी विदेशी कंट्री में होता हूँ, आई I keep yearning to see Hindustan. कहते हैं मुझे हमेशा हिंदुस्तान को देखने की ख्वाहिश होती है। सो वाइल इन मुंबई, अगर मैं मुंबई में हूँ, I think only of Banaras and the holy Ganga, तब मैं बनारस और होली गंगा यानी पवित्र गंगा के बारे में सोचता हूँ। And while in Banaras I miss the unique matha of Dumraon, फिर मैं मथा जो है डुमराव का यूनिक जो है बिल्कुल अपने आप में उसके बारे में सोचता रहता हूँ। तो इस तरह वो एक जगह पर होते हैं तो दूसरी जगह को मिस करते हैं, दूसरी जगह पर होते हैं तो पहली जगह को मिस करते हैं। So Ustad Bismillah Khan's life is a perfect example of rich cultural heritage of India. उनकी जो लाइफ है वो सबसे बड़ा एक एग्जाम्पल है रिच कल्चरल हेरिटेज का। और कल्चरल क्या होता है, सांस्कृतिक विरासत का इंडिया की। So one that effortlessly accepts that a devout Muslim like him can very naturally play the shehnai every morning at the Kashi Vishwanath temple. अब देखिए एक जो पक्के मुस्लिम हैं, और उसके बावजूद, मुस्लिम होने के बावजूद वो एक विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ टेंपल में आपको मिलेंगी हर सुबह शहनाई प्ले करते हुए, तो कितनी बड़ी बात हो जाती है। तो ये थी जो स्टोरी जो हमने अब डिस्कस की है बिस्मिल्लाह खान जी के बारे में। और अगर आप चाहते हैं आपको इस वीडियो से रिलेटेड सारा मटेरियल से मिल जाए, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की वीडियो, शॉर्ट क्वेश्चंस की वीडियो, तो वो सब डाटा आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप एक बार विजिट जरूर कीजिएगा और फिर भी किसी तरह का कोई ओपिनियन है तो जरूर दीजिएगा। So thank you very much and have very nice day.